जैहिन, स्वागत है आपका Cricket Trendsie में माही राट याने माही और विराट ये टर्म हमें सोचिल मीडिया में आज काफी सुनने को मिलता है विराट कोली भी कभी अपने सोचिल मीडिया हैंडल्स की थुरू या तो कभी अपने इंटर्व्यूस में माही को प्रेज करते और उनकी प्रसंचा करते नहीं सकते हैं पर कुछी समय पहले लॉंच हुई एक गुग दिसका नाम है Coaching Beyond My Days with the Indian Cricket Team by R.Shridhar के page number 42 में एक ऐसी बात लिखी है जो माही राग फैंस के लिए काफी चुकाने वाली है इसमें आरश इदर ने रवी शास्त्री और विराट कोली के बीच की बातचीत लिखी है जो मैं आपके लिए आगे पढ़के सनाने वाली हूँ तो बने रही है 2016 ऐसा समय था जब विराट कोली जहां भी बल्ला गुमा रहे थे वहां रंस निकल रहे थे पर कहीं न कहीं विराट कोली के हाँ ट्रॉफिया नहीं लग पा रही थी इस समय तक महेंडर सिंग्धोनी ने उन्हें लाल गेंग की कफटानी ले दी थी लेकिन अब भी विराट कोली को सफेद गेंग की कफटानी नहीं मिली थी तो यहां पर आजशुदर लिखते हैं कि 2016 में एक ऐसा समय था जब विराट कोली सफेद गेंग की कफटानी लेने के लिए उताव ले थे उन्होंने कुछ ऐसी चीज़े की या ऐसी चीज़े वो ली जिससे उन्हें पता चल गया कि वो कैप्टेंसी के लिए उताव ले हैं एक शाम दवी शाश्त्री ने उन्हें कॉल किया और कहा कि देखो विराट MS धोनी ने तुम्हें लाल गेन की कफटानी दी है तुम्हें उन्हें रिस्पेक्ट देना होगा वो आपको लिमिटेड ओवर क्रिकेट की भी कफटानी देंगे जब सही समय आएगा अगर अभी आप उनके रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तो जब आप टीम के कफटान बनेंगे तब आपकी टीम भी आपके रिस्पेक्ट नहीं करेगी अब भी आप उनके रिस्पेक कीजिए जो भी चल रहा है उसे धान में ना रखते हुए आप अभी उनके रिस्पेक कीजिए आपको कप्तानी के पीछे नहीं भागना है कप्तानी खुद आपके पास आएगी और जब रवी शाष्ट्री ने विराट को समझाया तो उन्होंने रवी शाष्ट्री की ये जो एडवाइस थी वो ले ली और कुछी समय बाद हम सब जानते हैं कि विराट को सफीद गीन टीम की भी कप्तानी मिल गई अगर आपको इस बुक से जड़ी ऐसी ही और रोचक कहानिया सुननी है तो बने रहें मेरे साथ और हमारे योट्व चानल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें थैंक्यू